नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग तंवर और आप देख रहे हो our digital guide. दोस्तों आज हम बात करेंगे जब आप विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं विंडोज़ 10 और तो उसे शुरू में ऑप्टिमाइज़ करना पड़ता है ताकि उसकी परफॉर्मेंस वगैरह ठीक रहे। तो ये आपने देखा होगा कि कुछ अननेसेसरी ऐप्स वगैरह जो आप अपने इसमें कंप्यूटर्स पर यूज़ नहीं करते वो ऑलरेडी इंस्टॉल मिलती हैं आपको लैपटॉप पे या कंप्यूटर पे विंडोज़ 10 के अंदर। तो आप उनमें से कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जो स्टार्टअप में रेडी रहती हैं लेकिन आप यूज़ नहीं करते और वो सिस्टम की परफॉर्मेंस को काफ़ी इफ़ेक्ट करती हैं। तो चलिए उनमें से एक ऐप के बारे में हम देखते हैं आज, इसको कैसे हम हटा सकते हैं सिस्टम पे से। तो उसका थोड़ा सा हटाने का तरीका अलग होता है। तो चलिए चलते हैं इसके अंदर। सबसे पहले जाएंगे कंट्रोल पैनल के अंदर और प्रोग्राम्स एंड फीचर्स, इसमें आपको दिखाई दे जाएगा ये Microsoft OneDrive. ये लोग यूज़ कम करते हैं अपने कंप्यूटर पे, लेकिन विंडोज़ 10 इंस्टॉल होते ही वो आपको इंस्टॉल्ड मिलेगा और ऑलवेज़ रनिंग में रहता है, आप यूज़ करो या ना करो। तो उसको सबसे पहले हम देखते हैं कि इसको किस तरह से हम हटा सकते हैं। इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ और आप ये देखोगे ये आपको आइकन यहाँ पे नज़र आ रहा होगा इसमें। तो आपको इसको राइट क्लिक करना पड़ेगा और इसकी सेटिंग में जाना पड़ेगा पहले, और सेटिंग्स में जाके इसको स्टार्टअप से हटाना पड़ेगा पहले। स्टार्टअप पे से आप इसको हटाएंगे क्लिक करके और ओके करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली हर बार जब भी आप कंप्यूटर स्टार्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली ऑन नहीं होगा। और उसके बाद आप इसको एग्जिट OneDrive कर दीजिए, क्लोज़ कर दीजिए और उसके बाद इसको आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। यस कर दीजिए और ये अनइंस्टॉल हो गया है। तो ये इसका छोटा सा प्रोसेस था, क्योंकि ये स्टार्टअप में जब तक रहता है जब तक आप इसको अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। तो उसको पहले स्टार्टअप से हटाना पड़ता है, उसके बाद उसको एग्जिट करना पड़ता है जो रनिंग में रहता है यहाँ पे, और उसी के बाद आप इसको अनइंस्टॉल कर सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर लें पसंद आई हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.